Tula Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 23 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 23 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है एकादशी, नक्षत्र है मघा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शुक्रवार। मित्रों, आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के अड़तालीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के इक्यावन मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आज का दिन काल है तेरह घंटे तीन मिनट आठ सेकंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के पचास मिनट पी एम तक। अशुभ काल शुरू होता है आठ बज के चौबीस मिनट ए एम से नौ बज के सत्रह मिनट ए एम तक। राहु काल शुरू होता है दस बज के इकतालीस मिनट ए एम से बारह बज के उन्नीस मिनट पी एम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो मित्रों, ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके दाम्पत्य जीवन, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके दाम्पत्य जीवन में, आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ में आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक विद्यार्थी हैं, छात्र हैं, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में आपकी पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्य करता है तो आने वाले समय में आपके सामाजिक जीवन में परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले समय में आपके समाज के लोगों के द्वारा आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा, जिसके कारण आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है क्रीम एवं सफेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको चांदी का कड़ा या चांदी की चूड़ी आपको पहननी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। धन्यवाद।